फ्रेंड्स, आज मैं आपको राउंड नेक में डिजाइन बनाना बताऊंगी, किस तरीके से हम राउंड नेक में डिजाइन बनाते हैं। ये देखिए, ये मैंने बुकरम ली है। जो बुकरम की ये मेरी चौड़ाई है वो है 12 इंच और लंबाई ली है हमने इसकी 9.5। और उसके बाद हम इसमें राउंड नेक की शेप देंगे। सबसे पहले तो हम जैसे नॉर्मली गले में लेते हैं 3 इंच, लेकिन इसमें हमें एक स्ट्रिप बना के लगानी होगी, तो इसमें हम लेंगे 5 इंच। इसमें हम 5 इंच लेंगे। और उसके बाद लंबाई में हम 6.5 7 इतना रखते हैं, लेकिन इसमें हमें थोड़ा ज़्यादा लेना होगा। इसमें हम लेंगे 8.5 इंच इतना। और उसके बाद यहाँ से भी हम इसको इतना ही करेंगे और इसको हम इस तरीके से सीधा कर देंगे। अब इसमें हम राउंड शेप देंगे। हम इसमें 1.5 इंच पे कर्व देंगे ऐसे, ठीक है। अब उसके बाद हम यहाँ से जो मार्जिन रखेंगे वो हम 1 इंच का रखेंगे और इसको हम इसी तरीके से मिलाएंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। इस एक्स्ट्रा बुकरम को भी हम कटिंग करके अलग कर देंगे। इसको अच्छे से बराबर कर लेंगे हम।
ये देखिए, ये हमारा राउंड नेक कट चुका है। और उसके बाद हम ये वाला कपड़ा लेंगे इसको बनाने के लिए। और उसके बाद कुर्ती की कटिंग मैंने पहले से की हुई है और मैं इसमें इस कलर की हमारी कुर्ती है तो मैं इसमें इस कलर का ही यूज कर रही हूँ, दूसरे कलर का जो मैं इसमें डिजाइन दूंगी उसके लिए। तो उसके लिए हमें कपड़ा लेना होगा और कपड़े को हमें लंबाई में लेना होगा 3 इंच ऐसे, और चौड़ाई में हम लेंगे इसे 3 इंच, क्योंकि हमारा हाफ इंच सिलाई में जाएगा। और इसको हम इस तरीके से सीधा करेंगे पहले। और ये देखिए इसमें कुछ इस तरीके से शेप आती है। अब ये देखिए जो मैं इसमें स्ट्रिप लगाऊंगी उसके लिए जैसे चौड़ाई में लेंगे हम 3 इंच और उसके बाद लंबाई में भी हम 3 इंच लेंगे और इसको हम इस तरीके से सीधा कर देंगे। यहाँ से भी इसी से मिला लेंगे। अब उसके बाद जो हम ऊपर से तो देंगे हम छोटी शेप और नीचे से देंगे हम ज़्यादा, जैसे यहाँ से लेंगे हम 2.5 इंच और ऊपर से लेंगे हम, आप इसे फोल्ड करके इस तरीके से भी ले सकती हैं। देखिए एक बार ऐसे कपड़े को फोल्ड कर लें डबल करके, और जैसे हमने यहाँ से लिया है, ये देखिए यहाँ से लेके इसको और इस तरीके से शेप देंगे हम ऐसे और इसकी कटिंग कर देंगे। अब ये देखिए ये नीचे की चौड़ाई तो इसकी ज़्यादा है और ऊपर की थोड़ी कम है। अब इसी तरीके से हमें ये, मैं इसी के बराबर एक और कपड़ा कट कर लूंगी जिसे हम सिल के फिर इसे फोल्ड करेंगे तो हमारे धागे वगैरह सब अंदर आ जाएंगे। मैं इसी तरीके से और कपड़े कट कर लूंगी इसके इसी साइज से। इनको हम ऐसे बराबर करके और इनकी कटिंग कर लेंगे और अच्छे से।
ये देखिए इस तरीके से ये हमें ऐसे सिल के चारों तरफ से, और ये एक हिस्सा खुला छोड़ना है नीचे वाला, तब हम इसे सीधा करके और ऐसे ही हम इसके जैसे हमारे दो पीस हैं तो दो हमारा एक ही पीस माना जाएगा, क्योंकि हमें ये एक पीस में ही दो जॉइंट करने हैं इस तरीके से। तो हमें कुल मिला के ये 6 पीस कट करने हैं, क्योंकि दो दो से हम 3 पूरे राउंड में 3 जगह लगाएंगे, एक तीरे की साइड और एक बिल्कुल बीच में, और फिर उसमें हम स्ट्रिप लगाएंगे बना के। तो इस तरीके से हमारा कुछ डिजाइन है। अब मैं ऐसे ही और कट कर लूँगी, 4 और कट कर लूँगी, तो मेरे कट चुके हैं। देखिए अब हम आपको इसे सिलना बताएंगे, जिसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है और कपड़े के ऊपर गले को हम इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। गले के चारों तरफ सिलाई लगानी है हमको। और उसके बाद जो हमारा ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम फोल्ड कर देंगे, जहाँ से ज़्यादा है उसे यहाँ कटिंग करके, और बाकी के कपड़े को हम फोल्ड करके इसे तैयार कर लेंगे। अब ये देखिए अब मैं आपको इसे सिलना बताऊंगी। गले को मैंने कुर्ती के कपड़े के ऊपर रख लिया है और इसके बीच सेंटर में कट लगा लिया है, गले के ऊपर भी और इस कुर्ती वाले कपड़े के ऊपर, और इसको पिन अप कर लिया ताकि कपड़ा इधर उधर को ना खिसके। और अब हम इस पे सिलाई लगाएंगे और सिलाई को हमें सीधी साइड लगाना है कुर्ती के, और फिर हम इसे उल्टी साइड को पलट देंगे। अभी देखिए हम इसे इसी तरीके से सिल लेंगे और पिन को निकाल के और हम इसकी कटिंग करेंगे कपड़े की। ये पूरे कपड़े को कट कर देंगे, सिर्फ थोड़ा थोड़ा कपड़ा रखेंगे हम।
और इसमें कट लगा देंगे छोटे छोटे, ताकि कपड़ा इधर उधर को ना खिसके। देखिए इसको हमने उल्टी साइड पलट लिया है और इसके ऊपर हम ऐसे ही सिलाई लगाएंगे, बिल्कुल बराबर करके गले को। ऐसे ही मैं पूरे गले पे सिलाई लगा के तैयार कर लूंगी इसको। अब ये देखिए जो मैंने स्ट्रिप बनाई थी इनके ऊपर मैं सिलाई लगाऊंगी। ये मुझे उल्टी साइड से रखनी है दोनों, एक साइड खुली रखनी है जिसमें हम इसे सीधा करेंगे और इसमें ऐसे कट लगा के और इसको हम सीधा कर लेंगे और इसके नोक निकालेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें ये स्ट्रिप बनानी है। ऐसे ही मैंने ये बनाई है, दो बना ली हैं। सेम इसी तरीके से मैं दूसरी वाली भी बना के ये वाली इनको तैयार कर लूँगी। ये जो मैंने स्ट्रिप बनाई थी मैं आपको इन्हें लगाना बताऊंगी किस तरीके से हम लगाएंगे। ये देखिए ये कुर्ती का 20 सेंटर है और इस 20 सेंटर में हमें ये ऐसे रखनी है स्ट्रिप ऐसे इतने ऊपर। अब इस गले की जो हमने चौड़ाई और ये लंबाई ज़्यादा ली थी इससे कम हो जाएगी और इसको हम इस तरीके से सिलेंगे बिल्कुल 20 सेंटर में रख के। एक और सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर और धागे को यहाँ से कट कर देंगे।
अब एक लग चुकी है, उसके बाद हम दूसरी को भी ऐसे ही लगाएंगे। इसको हम थोड़ा तीरे से नीचे लगाएंगे। उसके बाद ये जो हमारी दूसरी स्ट्रिप है इसको भी हम ऐसे ही लगाएंगे। जितना कपड़ा हमने यहाँ छोड़ा है इतना ही हम इधर छोड़ के इसको भी लगाएंगे। अब ये देखिए तीनों स्ट्रिप लग चुकी हैं। और उसके बाद मैंने ये डोरी बनाई है। ये देखिए, ये मैंने बता रखी है कई वीडियो में, ऐसे बनाई है मैंने, ये सीधी नहीं की है। जैसे एक थोड़ा सा कपड़ा इधर से फोल्ड करते हैं, थोड़ा सा इधर से, फिर हम एक बार फोल्ड करते हैं, इस तरीके से मैंने बनाई है। और उसके बाद इनको हमें इस तरीके से लगाना है। देखिए यहाँ से और यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक हम ऐसे लगाएंगे इनको। सबसे पहले हम ये कट कर लेंगे इसी से नाप के। पहले हम यहाँ पे सिलेंगे इसको। इधर सिलने के बाद जो हमारा ये वाला सेंटर है इसके ऊपर हम इसको ऐसे सिलेंगे। इसकी शेप देख लें अच्छे से। यहाँ पे सिलाई लगाएंगे हम।
ये देखिए एक तरफ लग चुकी है। अब उसके बाद हम एक और कट करेंगे इसी के बराबर। इसको भी हम ऐसे इसके नीचे रख के तब लगाएंगे। गैप हमें बराबर रखना है और इस स्ट्रिप को हम ऐसे नीचे की साइड लाएंगे और इसको भी हम ऐसे ही लगाएंगे इतना ये देखिए अब जैसे मैंने इस साइड लगाई है ये, अब ऐसे ही मैं इसकी दूसरी वाली साइड पे लगाऊंगी। देखिए यहाँ से हमको ये ऐसे ही लगानी है। जैसे हमने इसमें दो स्ट्रिप लगाई हैं, हमने और बनाई है स्ट्रिप, इनको हम इस तरीके से लगाएंगे। यहाँ से इतना गैप रख के सिलाई को हम यहीं से लगाना चालू करेंगे और इसको हम इतना गैप देंगे इसमें भी। और उसके बाद फिर हम ये थोड़ा थोड़ा गैप देते हुए इनको लगाएंगे। और उसके बाद यहाँ से हम बीच से लगाएंगे इसको, ऐसे बराबर रख लेंगे कपड़े को।
स्ट्रिप को भी हम बराबर कर लेंगे। यहाँ से भी धागे को कट कर देंगे। ये देखिए यहाँ से हम इनको बराबर रख के और ऐसे सिलाई लगाएंगे और ये बिल्कुल बराबर करेंगे इनको। अब ये देखिए मैंने पूरे गले के ऊपर ये स्ट्रिप लगा के इनको तैयार कर लिया है। अब ये देखिए जैसे हमने इसको राउंड किया था, अब हमारा जो ये बीच का सिरा है इसको हमें इस तरीके से ऐसे टाँके लगाने हैं हमें इसके ऊपर, और इनको हमें ऐसे गोल कर देना है। देखिए इस तरीके से गोल करके और वापस से हमें ऐसे ही एक और बार टाँका लगाना है इसके ऊपर ऐसे। और उसके बाद ये बटन हम यहाँ पे लगाएंगे। बटन के लिए हमें नीचे से ऐसे सुई को निकालना होगा। अब हमारा हल्का सा वी शेप में आ गया है ये, देखिए तरीके से। अब मैं ये बना के तैयार करूंगी बटन लगा के।
देखिए मेरा गला आपके सामने बन के तैयार है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.